हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिजाइन का doormat. इससे आप टेबल मैट भी बना सकते हैं या पूजा का आसन बना सकते हैं। और इसे बनाने के लिए देखिए मैंने दो कलर की वूल ली है, नाइन नंबर सिलाई ली है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। ये देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पे फंदे डालूंगी। तो देखिए पहले मैं रेड कलर से फंदे ले रही हूँ। यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। आठ फंदे मैंने रेड कलर से लिए, आठ फिरोजी से डालूंगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। अब आठ वापस रेड से। ये हमने अलग अलग गोले बनाए हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। ये देखिए यहाँ पे चौबीस फंदे मैंने ले लिए हैं। आप जितना बड़ा बनाएंगे तो तीन जगह फंदे बराबर बराबर ले सकते हैं। आप बीस बीस फंदे रखेंगे तो ये साठ फंदे का बन जाएगा। जो भी आप डालना चाहें पेयर के हिसाब से आप फंदे ले सकते हैं। यहाँ पे मैं चौबीस फंदे का बना रही हूँ। दस दस फंदे आप करेंगे तो ये तीस फंदे हो जाएंगे। उस हिसाब से आप फंदे लेने हैं। अब देखिए हम यहाँ से फर्स्ट सिलाई को बुनेंगे। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात फंदे मैंने बुने और देखिए इसको हमने ऐसे किया। एक फंदा हम ये रेड वाला फिरोजी से बना लेंगे ऐसे। और देखिए यहाँ पे दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, इस तरह से। अब देखिए एक फंदा हम इधर से इस रेड कलर से बुनेंगे। ये हमने इधर कर लिया और यहाँ से एक हमने ये रेड से बना लिया। थोड़ा सा यहाँ पे इसको हम टाइट करेंगे ताकि यहाँ पे होल ना रहे। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात फंदे बुने, दो बिना बुने छोड़ दिए। वूल को इधर किया और हमने सिलाई को पलट लिया ऐसे।
ये देखिए अब हम इसको ऐसे क्रॉस करा देंगे, इसको आगे लाएंगे फ्रोजी को, और यहाँ पे जो जैसा मिलेगा उसको हम वैसे ही बुनते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से इसको ऐसे यहाँ से हम रेड को आगे लाएंगे और यहाँ से रेड से बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए दो रो कंप्लीट हो गई, एक इधर से और एक उधर से। अब देखिए तीसरी रो पे हम इस फंदे को उतारेंगे उल्टी तरफ से, तभी आपकी यहाँ पे चैन आएगी। तो यहाँ से इस तरह से हमने उतारा, बूल को इधर किया, यहाँ से दो तीन चार पाँच छः, इसको हम ऐसे करेंगे। यहाँ से एक फंदा रेड वाला फ्रोजी से बना लिया, दो तीन चार पाँच छः सात आठ। ये देखिए इसको हम ऐसे करेंगे, एक हम इधर से बना लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, दो बिना बुने छोड़ दिए, यहीं से हम पलट लेंगे। यहाँ पे जो जैसा है उसको हम वैसे ही बुन लेंगे ऐसे। अब हम देखिए इसको ऐसे करेंगे, इसको आगे लाएंगे। अब पूरी रो हम जो जैसा है उसको वैसे ही बनाते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए इस तरह से देखिए। अब देखिए हम एक एक फंदा ऊपर से ये करते हुए दो दो फंदे इधर छोड़ते हुए लास्ट के ये दो फंदे बचेंगे जब मैं आपको दिखाऊंगी। ये देखिए लास्ट में दो फंदे रेड के रह गए हैं और यहाँ पे हमने दो दो करके ये बारह फंदे छोड़ दिए। देखिए दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस और दो बारह, ये दो फंदे रह गए अभी। अब हम इस रो में ये दो फंदे एक साथ फ्रोजी से बना देंगे ऐसे। ये देखिए तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ फंदे बनाए। एक फंदा हम इधर से ये रेड से कर लेंगे, दो फिर से छोड़ देंगे, तो यहाँ पे चौदह फंदे छूट गए। ये देखिए एक हमने ये बना लिया, यहीं से पलट दिया और यहाँ पे हम जो जैसा है उसको वैसे ही बुन लेंगे। ये देखिए इस तरह से।
ये देखिए ऐसे। अब देखिए हम यहाँ पे इस फंदे को उतारेंगे बूल अपने तरफ। दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और देखिए एक रेड वाला बुन लेंगे दस और दो यहाँ से बुनेंगे ऐसे। अब मैं ये दो दो फंदे इधर से जैसे हमने छोड़े हैं वैसे ही बनाना स्टार्ट कर रही हूँ। ये देखिए इसको इस तरह से क्रॉस करवा देंगे और फ्रोजी को आगे लाएंगे। यहाँ से हम जो जैसा कलर है उसको वैसे ही बुन के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए। और देखिए यहाँ पे ये दो रो आ गई हैं, तो अब हम यहाँ से दो फंदे रेड बुनेंगे। ये देखिए यहाँ पे अब हम जैसे बना रहे हैं दो दो फंदे अंदर के साइड रेड करते जाएंगे। और यहाँ से देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक फंदा हम रेड वाला फ्रोजी कर लेंगे। अब हम यहाँ से एक ये और दो हमें आगे से लेने हैं, उससे पहले हमें गैपिंग को भरना है। तो यहाँ से दो फंदे उठाए, यहाँ पे तीन का एक कर दिया, एक फंदा हमने आगे से ले लिया, तो ये तीन फंदे हो गए। यहीं से हम पलट लेंगे। तीन बनाने के बाद हम ये ऐसे, ये देखिए इसको हम ऐसे कर देंगे, इसको ऐसे, ये देखिए, ये देखिए यहाँ से अब हम ये वाला रेड लाएंगे और ऐसे बनाएंगे। अब देखिए हम यहाँ से इसको उतारेंगे, इधर करेंगे बोल दो और दो फ्रोजी वाले रेड से बुन लेंगे, एक और दो। अब देखिए यहाँ से हम फ्रोजी कलर लगाएंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात हो गए। एक यहाँ से बुनेंगे तो आठ, आठ फंदे हो गए। अब देखिए यहाँ से एक और दो, दो ये और दो हम आगे से लेंगे। यहाँ से हम फंदा उठाएंगे, एक यहाँ से उठाएंगे ऐसे, ये देखिए ऐसे, और तीन का एक कर देंगे। ये देखिए, एक आगे से ले लेंगे, यहीं से हम पलट जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे जो जैसा है उसको हम वैसे ही बुनते जाएंगे। अब देखिए इसी तरीके से हम दो दो फंदे यहाँ से लेते हुए और देखिए एक फंदा ये रेड करते हुए इधर से एक एक फंदा ये फ्रोजी वाला करते हुए। अब देखिए हम यहाँ पे इस फंदे को उतारेंगे बूल अपने तरफ, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और देखिए एक रेड वाला बुन लेंगे दस और दो यहाँ से बुनेंगे ऐसे। अब मैं ये दो दो फंदे इधर से जैसे हमने छोड़े हैं वैसे ही बनाना स्टार्ट कर रही हूँ। ये देखिए इसको इस तरह से क्रॉस करवा देंगे और फ्रोजी को आगे लाएंगे। यहाँ से हम जो जैसा कलर है उसको वैसे ही बुन के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए। और देखिए यहाँ पे ये दो रो आ गई हैं, तो अब हम यहाँ से दो फंदे रेड बुनेंगे। ये देखिए यहाँ पे अब हम जैसे बना रहे हैं दो दो फंदे अंदर के साइड रेड करते जाएंगे। और यहाँ से देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक फंदा हम रेड वाला फ्रोजी कर लेंगे। अब हम यहाँ से एक ये और दो हमें आगे से लेने हैं, उससे पहले हमें गैपिंग को भरना है। तो यहाँ से दो फंदे उठाए, यहाँ पे तीन का एक कर दिया, एक फंदा हमने आगे से ले लिया, तो ये तीन फंदे हो गए। यहीं से हम पलट लेंगे। तीन बनाने के बाद हम ये ऐसे, ये देखिए इसको हम ऐसे कर देंगे, इसको ऐसे, ये देखिए, ये देखिए यहाँ से अब हम ये वाला रेड लाएंगे और ऐसे बनाएंगे। अब देखिए हम यहाँ से इसको, ये देखिए मैंने ये दो फंदे बुने। अब एक फंदा हम फ्रोजी वाला कर लेंगे। देखिए एक रो में हमने जो लास्ट में ये दो फंदे लिए थे उसी तरीके से हमने दो यहाँ ले लिए। अब हम एक एक लेंगे। तो अब यहाँ से हमने एक फ्रोजी कर लिया, उसके बाद देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात और देखिए आठ। अब यहाँ से हम एक और दो, दो हमें आगे से चाहिए इस तरह से, तो हम इसकी गैपिंग को भरेंगे।
इस तरह से। ये तीन यहाँ पे रेड बुन लिए, उसके बाद देखिए ये तीन का एक किया और एक हमने आगे से ले लिया, तो यहाँ पे पांच हो गए हमारे पास। यहाँ पे जो जैसा है उसको हम वैसे ही बना लेंगे। ये देखिए अब हम इसको ऐसे कर देंगे, इसको आगे लाएंगे। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ बनाने के बाद हम इसको पीछे करेंगे, इसको ऐसे इस तरह से। ये देखिए अब देखिए इसी तरीके से हम एक एक फंदा रेड यहाँ पे करते हुए फ्रोजी वाला, और देखिए इस साइड से यहाँ से एक करेंगे रेड, दो फंदे हम आगे से लेंगे। तो हम इसी तरीके से बनाएंगे, दो दो फंदे लेते हुए लास्ट तक हम बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने एक कली यहाँ तक कंप्लीट कर ली। सारे फंदे हमने यहाँ तक ले लिए हैं। इस रो में मेरे पास फिर से चौबीस चौबीस फंदे आ गए, जैसे फर्स्ट रो में थे। आठ फंदे ये थे, आठ ये थे, आठ ये थे, उसी तरीके से सेम फंदे आ गए। अब हम फर्स्ट रो को फिर से रिपीट करेंगे। पहले कली को हम ऊपर ले जाएंगे, फिर जब हाफ कली ये बन जाती है उसके बाद फिर अंदर के साइड लाते हैं। तो हम यहाँ से देखिए इस फंदे को उतारेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात फंदे बुने। एक फंदा हम ये फिरोजी कलर से बुन लेंगे। तो देखिए यहाँ से दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। ये देखिए अब एक हम ये रेड से बुनेंगे। अब यहाँ से फिर से हम सेकंड कली बना रहे हैं, तो यहाँ से हम फर्स्ट रो रिपीट कर रहे हैं। तीन, चार, पाँच, छः, सात, दो बिना बुने छोड़ दिए। सिलाई को हम यहीं से पलट लेंगे इस तरह से, ऐसे। यहाँ पे जो जैसा है उसको हम वैसे ही बुनेंगे। इसको हम क्रॉस कराएंगे इस तरह से। ये देखिए इसको हम पीछे कर देंगे, इसको आगे लाएंगे।
ये देखिए, अब देखिए इसी तरीके से हम इसको बना के कंप्लीट करेंगे। देखिए एक एक फंदा हम ऊपर के साइड जाएंगे और यहाँ पे दो दो फंदे छोड़ते जाएंगे। जैसे हमने ये कली बनाई है ऐसे ही हम बना लेते हैं, फिर आगे का दिखाएंगे। ये देखिए इस तरह से हमने इसको पूरा कर लिया। और देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात कलियां बन के कंप्लीट हो गई। ये वाली कली पूरी हो गई। देखिए यहाँ पे, तो अब हम इसको बंद करेंगे इस तरह से, दो का एक करते हुए सारे फंदे हम बंद कर लेंगे ऐसे। ये देखिए इस तरह से हमने बंद कर लिए ये रेड से। अब हम यहाँ पे रेड को यहीं छोड़ देंगे, फ्रोजी से बंद करेंगे ऐसे। और देखिए आगे फिर हम रेड लगा लेंगे। ये देखिए, देखिए यहाँ पे हम ऐसे लगा लेंगे, ये दो का एक किया, उसके बाद यहाँ से ऐसे सारे फंदे हम ऐसे ही बंद कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए इनको हमने बंद कर दिया। और अब देखिए हम इस वूल को कट कर लेंगे। अब देखिए हम इसकी सिलाई करेंगे। तो सिलाई करने के लिए हमने उल्टी साइड कर ली है और देखिए यहाँ से हम ऊपर के साइड से इसको सिल के कंप्लीट करेंगे ऐसे। देखिए जहाँ पे रेड है उसको हम रेड से सिलेंगे और फ्रोजी है उसको हम फ्रोजी से सिलेंगे। और जो एक्स्ट्रा वूल होगी उसको हम बाद में नोट लगाने के बाद कट कर देंगे। ये देखिए, देखिए इसी वूल को हम थोड़ा सा लंबा करके इस साइड यहाँ पे पहले सिल देंगे और जब हम फ्रोजी सिलेंगे तो फ्रोजी वूल डाल लेंगे। ये देखिए यहाँ पे हम इसमें नोट लगा देंगे इस तरह से और वूल को हम कट कर लेंगे। और देखिए फ्रोजी कलर से हम यहाँ पे सिल लेंगे।